Hello students, welcome to my channel. तो देखो आज का जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, जो हमने प्रीवियस एक क्वेश्चन किया था वैसा ही है। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, इसमें भी आपको एक बार फॉर्मुलेट करना है और फॉर्मुलेट करने के बाद हमें इसको ग्राफ में प्रेजेंटेशन करना है और पता लगाना है कि भाई हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है अपना, वो ऑब्जेक्ट अपना कौन सा आना चाहिए। ठीक है, मैक्सिमम का ऑब्जेक्ट है या मिनिमम का ऑब्जेक्ट है वो भी देख लेते हैं। देखो चलो क्वेश्चन पढ़ने स्टार्ट करो। देखो क्या लिखा है, मैन्युफैक्चरर है एक, और वो क्या कर रहा है, टू प्रोडक्ट जो बनाता है वो टू टाइप्स ऑफ मशीन, मतलब a manufacturer produce a two type of machine, मतलब दो मशीन बनाने का काम है उसको। अब होता है ना मशीन बनाते हैं मतलब बड़ी बड़ी कंपनियां, तो उसके लिए देखो क्या बोला है, for the producing a machine type A, मतलब ए मशीन की बनाने के लिए उसको दो टन की क्या चाहिए, आयरन चाहिए, मतलब जो लोहे का जो मतलब मशीन बनाने के लिए जो चाहिए होगा वो दो टन का चाहिए, मतलब बड़ी सी मशीन होगी बहुत, दो टन का आयरन चाहिए ए वाली मशीन बनाने के लिए। ओके, और वो मशीन बनाने के लिए कितना टाइम लगने वाला है भाई, दो सौ घंटे लग जाएंगे, मतलब ये तो बहुत टाइम ले लिया। मतलब देखो अगर इसको शॉर्ट नोट किया जाए, मतलब शॉर्ट लिस्ट किया जाए, तो देखो ए मशीन बनाने के लिए आपको दो टन का तो लोहा लगेगा, मतलब आयरन, दो टन आयरन लगने वाला, और आपको जो आवर्स है वो दो सौ लगेंगे। ठीक है, उसके बाद आपको मशीन बी पे ध्यान देना। अब देखो मशीन बी क्या कहता है कि उसके लिए क्या टाइम लगना चाहिए। ठीक है, तो देखो मशीन बी में अब देखो क्या बोला, for the producing a machine type B, मतलब बी मशीन बनाने के लिए उसको फोर टन का क्या चाहिए, आयरन चाहिए, और एक सौ पचास वर्किंग आवर्स की ज़रूरत है। ओके, मतलब सेम चीज़ हो गई कि बी मशीन अगर मुझे मैन्युफैक्चर करना है मुझे फैक्ट्री के अंदर, तो मुझे फोर टन का तो आयरन चाहिए। ओके, फोर टन का तो मुझे क्या चाहिए, आयरन, मतलब लोहे की ज़रूरत पड़ेगी इतनी। ओके, और उसके बाद मुझे एक सौ पचास आवर्स काम करना पड़ेगा तभी जाके एक मशीन बनेगा। ओके, ये तो बात हो गई अपनी। और यहाँ पर जो मेन बातें है वो ये है कि मैन्युफैक्चर के पास है ना नौ सौ टन से ज़्यादा आयरन नहीं है, मतलब काम करने के लिए जो आयरन की ज़रूरत है मशीन बनाने के लिए वो सिर्फ नौ सौ टन ही है। अब जो भी काम करना है वो नौ सौ टन में करना है। जैसे आप लोग के पास नहीं है अभी, मतलब दस दिन की एग्जाम, मतलब एग्जाम का दस दिन बाकी है, अभी दस दिन में मतलब आपको जितना पढ़ना है उतना पढ़ो, वैसा काम, टाइम लिमिटेड है। तो यहाँ पर आयरन जो है वो लिमिटेड है, आपके पास नौ सौ टन का आयरन है। ओके, अब जो भी है ना वो 900 टन के अंदर में ही रह के काम करना है, 900 टन से ग्रेटर देन तो जाना नहीं चाहिए। मतलब ऐसा कभी हो सकता है कि आपके मतलब स्टॉक में 900 टन का आयरन पड़ा और आपने 910 टन यूज़ कर लिया, मतलब बाकी का 10 टन कहाँ से, आसमान से आया? ठीक है, वो तो होने ही नहीं वाला। तो ग्रेटर देन तो होगा नहीं, लेस देन ही होगा, सीधा सीधा लॉजिक है। और यहाँ पर बोला 60,000 वर्किंग आवर्स जो है ना वो आपके पास अभी अवेलेबल है, तो यहाँ पर भी 60,000 आप लिखो तो लेस देन ही लिखोगे। अब आपको मैं बोलूँ कि आपके पास मतलब यहाँ से एग्ज़ाम तक के 10 दिन है, तो आप 11 दिन तो पढ़ नहीं सकते ना, कैसे पढ़ोगे मतलब एग्ज़ाम के बाद भी, ठीक है। तो वही है कि आपके पास जो काम करने के लिए आवर्स चाहिए वो 60,000 आवर्स है, ठीक है। तो उससे ज़्यादा आपके पास आवर्स है नहीं, तो उससे, उससे अंदर ही काम करना पड़ेगा 60,000 के अंदर ही, तो लेस देन ही आएगा यहाँ पर भी। अब बात करते हैं प्रॉफिट की, ठीक है। यहाँ पर बात होती है अभी प्रॉफिट की। प्रॉफिट की बात करते हैं तो देखो प्रॉफिट में क्या बोला कंपनी को, प्रॉफिट में क्या बोला, देखो 500 रुपये प्रॉफिट मिलता है ए मशीन के बेचने पर। देखो यहाँ पर लिखा है profit on types of machine A is rupees five hundred and on the type machine B is rupees eight hundred. मतलब प्रॉफिट की जो ज़रूरत है वो यहाँ पर आपको 500 रुपये का प्रॉफिट मिल रहा है और यहाँ पर आपको 800 रुपये का प्रॉफिट मिल रहा है। ये आपका प्रॉफिट आ गया, ठीक है। चलो ये ठीक से दिख नहीं रहा है तो मैं उसको ऐसे ही लिख देता हूँ। प्रॉफिट यहाँ पर 500 रुपये मिल रहा है और यहाँ पर 800 रुपये मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर बोला यह गया कि आपका ऑब्जेक्ट क्या होगा। देखो अभी प्रॉफिट है तो कोई भी कंपनी का ऑब्जेक्ट क्या होगा, ऐसा तो कोई कंपनी बेवकूफ़ी वाला काम तो नहीं करेगी ना कि प्रॉफिट कम करना है, तो मैक्सिमाइज ही करना होगा प्रॉफिट को, ठीक है। तो मतलब ये सिंपल बात हो गई कि आपको प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने, करना पड़ेगा और उसके लिए आपको वर्क करना है, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर काम करना है। पहला मशीन है ए, तो हम यहाँ पर सपोज कर लेंगे, suppose number of machine A X और number of machine B Y. मतलब ए वाला मशीन जो है ना वो एक्स और बी वाला मशीन जो है वो वाई, मतलब ये हो गया अपना एक्स और ये हो गया अपना वाई, ठीक है। ए मशीन जो है अपना एक्स हो गया और बी मशीन जो है अपना वाई हो गया। मतलब ए मशीन कितना बनाएंगे तो X, number of units X, number of unit of B Y, कितना बनेगा वो बाद में देखा जाएगा, देखते कितना बनता है, ठीक है। वो तो ग्राफ पर से ही पता चलेगा, अभी थोड़ी पता चलेगा। चलो अब दूसरा मेन काम है आपका ऑब्जेक्टिव फंक्शन का। ऑब्जेक्टिव फंक्शन। ऑब्जेक्टिव फंक्शन हमेशा प्रॉफिट से बनता है, ठीक है। अगर आपका मैक्सिमाइजेशन का होगा तो प्रॉफिट होगा, और अगर मिनिमाइजेशन का होगा ना तो कॉस्ट होगी, ठीक है। जनरली देखना क्वेश्चन में ऐसे ही होता है। देखो थोड़ा बहुत कॉमन सेंस होता है, हर चीज़ सीखने लिए सीखने के लिए नहीं बनी है, ठीक है। कुछ चीज़ मतलब आदमी के अंदर भी होनी चाहिए कि हाँ मतलब सीधी बात है, मैक्सिमाइज बोला है तो प्रॉफिट का ही ऑब्जेक्टिव फंक्शन होगा, ठीक है, और अगर मिनिमाइजेशन का होगा तो कॉस्ट का ही होगा। मतलब ये फिर कोई मतलब बताए तो भी ठीक है, और मतलब ये सीखने वाली बात नहीं है, ये एक कॉमन सेंस वाली बात हो जाती है। अब देखो यहाँ पर 500 का प्रॉफिट मिलेगा एक्स में, मतलब अगर एक्स मशीन बनाया, जितने मशीन बनाएंगे ना मशीन ए वाले, ठीक है, अगर दो बनाया तो 500 इंटू दो हजार रुपये प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है, वैसे मतलब मल्टीप्लाई होता जाएगा। यहाँ पर आठ सौ रुपये बी से मिल रहा है, बी वाले मशीन से, तो उसको वाई से प्रेजेंट कर दो, ठीक है, आठ सौ इंटू वाई हो गया। अब देखो पहला ऑब्जेक्टिव, मतलब अभी कंडीशन फंक्शन बनाना है। कंडीशनल फंक्शन की बात करें तो पहले कंडीशनल फंक्शन है हमारे पास आयरन। हमारे पास आयरन जो है वो लिमिटेड है। कितना आयरन है? दो टन का। ए के लिए ज़रूरत चाहिए, बी के लिए चार टन की, टोटल मिला के सब कुछ नौ सौ से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। तो देखो टू टन जो है वो एक्स के लिए ज़रूरत है, फोर टन है वो वाई के लिए ज़रूरत है, दोनों को मिला दिया जाए ना तो नौ सौ से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, खत्म बात। दूसरा यहाँ से मिल जाएगा, दूसरा आर से मिल जाएगा, ठीक है, दूसरा आर से मिल जाएगा। देखो क्या आएगा, दो सौ आर जो है वो एक्स के लिए जाएंगे और एक सौ पचास आर जो है वो वाई के लिए जाएंगे, और दोनों को यूज करके आपका सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा आर जाने नहीं चाहिए, ठीक है। ये आपकी दो कंडीशन हो गई, ये दो कंडीशन हुई। और देखो तीसरी कंडीशन है ना, मतलब प्रीवियस क्वेश्चन के अंदर मैं भूल गया था, वैसे इतना कोई क्वेश्चन पे इम्पैक्ट नहीं पड़ता, लेकिन एक चीज़ समझना, जब भी क्वेश्चन के अंदर इस टाइप का आपको जब क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन के अंदर आपको हमेशा ये ये कंडीशन लिख देने की कि x की वैल्यू ऑलवेज ग्रेटर देन ज़ीरो होनी चाहिए और y की वैल्यू भी ऑलवेज ग्रेटर देन ज़ीरो होनी चाहिए। ये कंडीशन ऑलवेज लिखनी पड़ेगी, नॉन नेगेटिविटी कंडीशन बोलते हैं इसको, ठीक है। हर एक क्वेश्चन के अंदर ये कंडीशन आपको लिखनी ही लिखनी है, कोई भी क्वेश्चन हो, ठीक है, लिख ही देने का, इसका बोलेंगे नहीं वो लोग, नॉन नेगेटिविटी कंडीशन है, लिखना पड़ेगा आपको। प्रीवियस क्वेश्चन में रह गया था अपना, लिख देना, मतलब उससे कोई सॉल्यूशन पे इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन हाँ मार्किंग में फर्क पड़ जाएगा, तो एक ध्यान रखना, ये थोड़ा नॉन नेगेटिव वाली कंडीशन आपको हर क्वेश्चन के अंदर लिख देनी, ठीक है। इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, मतलब ये नॉन नेगेटिविटी कंडीशन जो है उसको सॉल्व मत करो।
ठीक है, तो उसको सॉल्व नहीं करना है, उसको ऐसे ही बस लिख के छोड़ देना है। अब यहाँ पर बात करते इसको इक्वलिटी में कन्वर्ट करते। अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन में एक चीज़ पे ध्यान देना है, सॉल्यूशन पे, क्योंकि देखो बहुत बड़ी अमाउंट है, एक तरफ 900 है और दूसरी तरफ तो 60,000 जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ कॉमन निकाल के इस सॉल्यूशन को थोड़ा इजी बनाया जाएगा, ठीक है। देखो कैसे इजी बना दे, देखना। इसको मैं थोड़ा सा शिफ्ट कर देता हूँ अभी के लिए यहाँ पर, ओके। चल देखो इसमें दोनों में आप देखोगे ना तो दोनों के अंदर दो कॉमन निकल सकता है, बिल्कुल निकल जाएगा। देखो x प्लस टू वाई मिल सकता है ना, और 900 हो गया। और फिर इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो x plus two y less than, और ये जो दो है ना वो 900 को डिवाइड कर दो 900 से, तो x plus two y less than equal to क्या बन जाएगा 450। इसको इस तरीके से कर दो, ठीक है, इसको इस तरीके से कर दो, जितना हो सके उतना करने का। अब देखो यहां पर कुछ कॉमन निकल सकता है क्या, यहां पर 50 कॉमन निकल जाएगा, चेक करके देखो 50 कॉमन निकलेगा, ठीक है, 50 आई थिंक 50 कॉमन निकल सकता है, 50 कॉमन निकल जाएगा। तो यहां पर 50 कॉमन निकलेगा ना तो 4x बचेगा और प्लस यहां पर 3y बचेगा, और ये लेस देन करके छः हजार सिक्सटी थाउजेंड लिख दोगे। और इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो ये 60,000 को किससे डिवाइड करोगे, 50 से, ओके। और 4x plus three y less than equal to sixty thousand को 50 से डिवाइड करो तो कितना आ रहा है, 1200, ओके। तो इस तरीके से आप अपना काम कर सकते हो और ये करो। अगर आप इसको एज इट इज सॉल्व करने बैठोगे ना तो फिर दिक्कत आएगी, ठीक है, प्रॉब्लम हो जाएगी। इसीलिए बोलता हूं हो सके तो उसको इस तरीके से कन्वर्ट करके हो सके उतना एक मिनिमम पोजीशन पे ले लो और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करो इक्वलिटी बना के। मतलब इक्वलिटी तो बनानी आनी चाहिए, इक्वल कर देते हैं और कुछ नहीं करता है यहाँ पर। और यहाँ पर भी अगर इक्वलिटी बना दिया जाए तो इसको इक्वल कर दिया जाएगा 1200 से। अब देखो x और y की वैल्यू निकालनी है, बताओ क्या आनी चाहिए। मतलब अगर x को ज़ीरो ले लूँ ना तो y की वैल्यू सीधा सीधा दिख जाती है, कितना आनी चाहिए, 225 आएगी, 225 आ जाएगा। और इसकी वैल्यू अगर ज़ीरो ले लूँ ना तो सर ये तो 450 ही आ जाएगा, ठीक है ना। y को अगर ज़ीरो कंसीडर कर लिया तो x की वैल्यू 450 बन जाएगी। और सेम एज इट इज़ यहाँ पर काम कर लेंगे।
चलो इसको ज़ीरो ले लूँ तो x की वैल्यू ज़ीरो ले लूँ तो कितना हो जाएगा, 1200 को 3 से डिवाइड कर देंगे, कितना आ जाएगा 400। और अगर इसको ज़ीरो ले लूँ तो 1200 को किससे डिवाइड हो जाएगा, 3 से, मतलब कितना, नहीं सॉरी 4 से डिवाइड हो जाएगा। इसको ज़ीरो ले लूँ, एक सेकेंड मैंने कुछ गलत कर दिया, रुको एक सेकेंड रेक्टिफाई कर लेता हूँ इसको। हाँ, x को ज़ीरो ले लूँ तो 1200 को 3 से डिवाइड करूँगा, ठीक है ना, मैंने 4 से कर दिया तो यहाँ पर आ गया 400, सही था पहले। और यहाँ पर y को ज़ीरो ले लूँ तो 1200 को किससे डिवाइड करूँगा, 4 से, तो यहाँ पर 300 आ जाएगा, मतलब सही था पहले, यहाँ पर सिर्फ 300 लेना था। ओके कंप्लीट, क्लियर। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन पहले करना है। और ये जो कंडीशन है, ये जो मतलब ये वाली जो कंडीशन है उसको मतलब कुछ छेड़ना नहीं है आपको, मतलब ये कंडीशन को छेड़ना नहीं है आपको, ठीक है। इसको एज इट इज़ रहने दो इसको, ठीक है। चलो इसको रहने दो, कुछ नहीं करना है इसको, बस इसको लिख देना, ठीक है, अच्छा लगे इसलिए। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। देखो अब आगे का प्रोसीजर ध्यान से देखना, ठीक है। यहाँ पर x पर आपको नंबर्स लेने, ठीक है। अब ये नंबर्स में ही बहुत सारे स्टूडेंट की गाड़ी अटक जाती है, ठीक है, मतलब यहाँ पर ही स्टॉप होती है आप लोग की जो भी कामकाज होती है। x जरा देख के बताओ x के अंदर कि आपके जो सॉल्यूशन में x की मैक्सिमम वैल्यू कितनी चली गई। आप देखो यहाँ पर x की मैक्सिमम वैल्यू कितनी जा रही है, मेरे कर्सर पे ध्यान होना चाहिए आपका। तो यहाँ पर आपका x का मैक्सिमम वैल्यू आ गया 450 और यहाँ पर x का मैक्सिमम वैल्यू आ गया 300। तो डैट मीन्स कि आपको 450 तक तो जाना ही पड़ेगा x को, क्योंकि आपको लाइन बनानी है तो 450 तक तो आप खींचोगे ही खींचोगे। और यहाँ पर y पे देखोगे तो दोनों को देखते हुए आपको नज़र आ रहा है कि हाँ मतलब 400 है तो 400 तक तो जाना ही पड़ेगा y की कीमत। तो देखो अब यहाँ पर ध्यान से आप जब बनाओ तब हो सके उतना ग्राफ एवरेज लेवल का बनना चाहिए। तो देखो मेरी मानो यहाँ पर 25 25 ले लो, 25 50 75 100, ये चार लाइन यूज हो गई। फिर 125, 150, 175 और फिर 200, फिर 225, 250, 275 और 300, 325, 350, 375 और यहाँ पर इसको शिफ्ट करना पड़ेगा। चलो ये हो गया और ये आपका आ गया 400। बस इससे ज़्यादा तो जाता नहीं अपना एक्स। चलो अच्छा है, पॉइंट टू पॉइंट एकदम परफेक्टली आ गया। इधर बात करते तो सेम एज इट इज काम कर लेते, 25, 50, 75, ठीक है, फिर 100, 125, फिर 150, फिर 175, फिर 200, फिर 225, 250, फिर आप 275 ले लो। ओके, और आगे बढ़े तो 300 तक इनफ है, और एक आगे लेना है 325 ले लो, उससे ज़्यादा जाता नहीं अपना y, ठीक है, तो y उससे ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये y लिख देता हूँ यहाँ पर, चलो ये y भी लिख देता हूँ, हो गया। तो देखो डिपेंड करता है कि आपका मतलब कितना ग्राफ जाना चाहिए उस हिसाब से, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ पर दो लाइन बनानी है, अब वो दो लाइन में पहली लाइन, पहली लाइन बनाएंगे इसकी, ठीक है, ये फंक्शन की पहली लाइन क्या लाइन बनेगी, इसके ऊपर से लाइन बनेगी। जीरो है x पर तब y पर है 225, ओके। और यहाँ पर चलो पहले एक लाइन बना देते हैं वरना कंफ्यूजन होगा। यहाँ पर जीरो है x पर तो y पर है 225, मतलब ये वाला पॉइंट एकदम परफेक्ट बैठता है, ठीक है। थोड़ा जूम कर लेता हूँ, देख लो, ठीक है, परफेक्टली। और इसके बाद यहाँ पर x पर कितना है 450, तो y पर कितना है 0, तो ये वाली जो लाइन है वो हम यहाँ पर बनाएंगे, 450 है x पर, ओके। तो और एक लाइन थोड़ी सी मुझे आगे जानी पड़ेगी, कोई बात नहीं, मैं इसको और थोड़ा शिफ्ट कर लेता हूँ, ठीक है, समझ जाना यहाँ पर 450, ओके। तो आपको यहाँ तक लाइन बनानी पड़ेगी ये, ओके। अब इन दोनों को क्या करना है, अटैच कर देना, मतलब इसकी एक लाइन बन जाएगी इस तरीके से, ओके परफेक्ट। तो ये जो लाइन है वो आप बना दोगे इस तरीके से, और ये लाइन इनर साइड जाएगी आउटर साइड जाएगी, डिपेंड करता है फॉर्मूला में आपने लेस देन लिखा है तो लेस देन मतलब इनर साइड जाएगी, ये वाली लाइन आ जाएगी, क्योंकि अगर यह बाहर का एरिया का अगर आपने चयन किया ना, मतलब सिलेक्शन हुआ ना आपका, बाहर का एरिया अगर सिलेक्शन किया आप लोगों ने, तो वो फॉर्मूलेट को कंप्लीट नहीं करेगा, वो फॉर्मूला जो है ना आपकी कंडीशन उसको फॉलो नहीं करेगा। आप चेक कर लेना कोई भी एरिया का, मतलब यहाँ पर पॉइंट रख के देख लेना इस एरिया का, तो आपको वो कंप्लीट करके नहीं देगा अपना काम, ठीक है। क्योंकि हमें क्या करना है, 900 से ज़्यादा हमारे पास आयरन नहीं है, हमारे पास 900 से ज़्यादा आयरन नहीं है, इसीलिए हम ये काम करेंगे। अब दूसरा फॉर्मूला, दूसरा फॉर्मूला है ये, देख लो, इसके अंदर आपको पहले 0 टू 400 बनाना है, मतलब y पर 400 है, x पर तो 0 है, और यहाँ पर बनाना है 300, x पर 300 है, y पर ओके 0 है। अब यहाँ पर आपको y पर 400 तक जाना पड़ेगा और 400 तक हमने अभी तक लिया नहीं है, तो कोई बात नहीं, बढ़ा देंगे, बाद में भी ऐड कर सकते हो ना। यहाँ पर क्या आएगा, 350, 375 और ये 400। तो यहाँ पर 400 था y पर, तभी जाके x पर 0 था, ठीक है। और साथ साथ में ये 300 वाला भी आएगा यहाँ पर, क्योंकि x पर जब 300 था तब y पर 0 था, मतलब दूसरी लाइन जो बनेगी वो इसके हिसाब से बन जाएगी। ओके परफेक्ट, हो सके ना उतनी ये लाइन परफेक्ट बनाने की कोशिश करना, क्योंकि जितनी लाइन ये परफेक्ट बनेगी उतना आपको नंबर फाइंड करने में ही इजीनेस रहेगा। ओके, ये आपका हो गया। और फिर इस लाइन को आप लेस देन ही बोलोगे, क्योंकि यहाँ पर भी ग्रेटर देन का कोई स्कोप नहीं था, लेस देन का ही था। हो गया, तो ये आपका एक नंबर्स आ गया, देख लो ये आपके एक नंबर्स आ गए। अभी ये दोनों लाइन को अगर देखा जाए, अगर ये दोनों लाइन को देखा जाए तो आपको कौन सा एरिया एकदम परफेक्ट बैठता है, जो मैं अभी यहाँ पर येलो कर रहा हूँ, ये एरिया आपका एकदम परफेक्ट बैठेगा। देख लो, दोनों लाइन को ध्यान में रखना है हमें, ठीक है। हमें अगर दोनों लाइन को ध्यान में रखना है तो ये एरिया एकदम परफेक्ट बैठता है।
कंप्लीट। तो ये एरिया के जो कॉर्नर पॉइंट है उसको आप डिफाइन कर दो ए बी सी डी से। ओके, चलिए, तो देखो यहाँ पर ये आपका हो गया ए, ये यहाँ पर हो जाएगा बी, यहाँ पर हो गया सी और ये हो गया डी। अब मुझे ए का अमाउंट बताओगे तो आप बोल सकते हो सर जीरो एक्स पर और वाई पर कितना था 225। ध्यान रखना ऑलवेज पहले जो आंसर होगा वो एक्स का लिखना है। बी का मुझे आप जरा देख के बताओ, चलो मैं थोड़ा जूम करता हूं ताकि आपको अपने मोबाइल पर भी दिख सके। देखो आपको क्या दिख रहा है, अप्रोक्स क्या वैल्यू आ सकती। और यहाँ पर C का तो पता ही होना चाहिए सर 300 और 0, और यहाँ पर D का तो सर 0 0 ही आएगा क्योंकि D पर तो दोनों 0 है, X भी 0 है Y भी 0। मुझे थोड़ा B का अंदाज़ा लगा के बता सकते हो कि B में सर कितना आ सकता है, मतलब B का अप्रोक्स आंसर कितना, मतलब कितना आ सकता है। है कोई आपके पास तरीका? ठीक है, यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, मतलब आप देखोगे तो एग्जैक्टली भी 225 नहीं है, एग्जैक्टली भी 225 नहीं है, आप देखो ध्यान से। और यहाँ पर एग्जैक्टली 100 भी नहीं आ रहा, आप देखो यहाँ पर थोड़ा सा इससे थोड़ा सा आगे ऐसे, और यहाँ पर इससे थोड़ा सा आगे ऐसे, मतलब बहुत परफेक्टली निकालना अगर आपकी इच्छा है कि सर ऐसा देखो एकदम परफेक्टली आ जाता ना तो तो फिर हम सिलेक्ट कर लेते कि सर 225 और वहां पर 100, लेकिन सर 225 और 100 नहीं आएगा। अगर आपने थोड़ा सा भी लाइन इधर उधर बनाया ना तो अगर आपका 225 और 100 आ रहा है तो गलत होगा ये क्वेश्चन। तो बहुत ही ध्यान से मतलब आप इसको बनाओ, एकदम पॉइंट टू पॉइंट आपकी लाइन आनी चाहिए, पॉइंट टू पॉइंट एकदम परफेक्टली, क्योंकि अगर इसको थोड़ा सा भी अगर एक भी लाइन इधर उधर हुई ना आपकी, तो यहाँ पर आपका 100 पे सेट हो जाएगा और यहाँ पर आपका 225 पे सेट हो जाएगा, जो कि गलत होगा। ठीक है, क्योंकि आप चेक कर लेना 100 और 225 रख के, अगर 100 और 225 रख के यहाँ पर कंडीशन के अंदर रख के चेक कर लो, x की वैल्यू क्या रख दोगे 225 और y की वैल्यू कितना रख दो 100, तो शायद आपका कंप्लीट नहीं होगा। देखो पहली कंडीशन एक बार चेक करो, 225 इंटू दो और 4 इंटू सौ, आठ सौ पचास आ रही है, ये पहली कंडीशन कंप्लीट हो रही है। दूसरी चेक करो, 225 इंटू दो सौ और 100 इंटू एक सौ पचास, दूसरी कंडीशन भी सेट हो रही है। मतलब देखो आप जरा ध्यान से देखोगे ना तो थोड़ा सा इस तरफ है, थोड़ा सा इस तरफ है, ठीक है। आप देखो 225 से थोड़ा सा आगे ही मतलब टच हो रहा है और उधर 100 के बाद थोड़ा सा टच हो रहा है। तो यहाँ पर करना कैसे, एकदम परफेक्ट निकालना हो तो क्या सिचुएशन है, देखो एकदम परफेक्ट निकालना सिखाता हूँ।
आपको इतना तो पता चल गया ना कि सर एक ये वाला फॉर्मूला और एक ये वाला फॉर्मूला आपस में दोनों लड़ाई कर रहे हैं, मतलब एक जगह पर टच हो रहे हैं बी पे। तो हमें क्या करना है, ये दोनों फॉर्मूला को उठा के एक रफ कैलकुलेशन करनी, और ये कैलकुलेशन रफ होनी चाहिए आपकी, ठीक है। क्या करना है देखो, x plus two y equal to चार सौ पचास, ये पहली कंडीशन थी, और दूसरी कंडीशन क्या थी, four x plus three y equal to बारह सौ। और इसको आप क्या करोगे, ऐसे बचपन में कुछ करते थे, ठीक है, ऐसे बचपन में कुछ करते थे ना, इसको सेम करना पड़ता है आपको, याद है तो। तो अगर इसको अगर सेम करना है तो देखो यहाँ पर x के साथ चार है, तो क्या करोगे, यहाँ पर ये पूरे फंक्शन को चार से मल्टीप्लाई कर दो। देखो फोर एक्स हो जाएगा प्लस फिर एट वाई हो जाएगा, और फिर 450 को 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये 1800 हो जाएगा। पूरे फंक्शन को 4 से मल्टीप्लाई करो, और ये वाला जो फंक्शन है उसको एज it is रहने दो, four x plus three y equal to बारह सौ। अब इसको है ना क्या करना है, कट कर देना, क्योंकि ये माइनस करेंगे हम, तो 1800 में से 1200 गया तो ये आ जाएगा 600, और 8 में से मतलब 3 गया, 8 में से अगर 3 गया तो बचेगा 5y। तो y की वैल्यू जो होगी वो 600 को 5 से डिवाइड करने से मिल जाएगी। मतलब यहाँ पर y की वैल्यू जो है वो आपको 120 मिलेगी, आप चेक करो 120 मिलेगी, मतलब y मेरा आ गया 120। तो एक काम करो, ये किसी भी फंक्शन के अंदर y की वैल्यू रख दो, चार एक्स प्लस तीन वाई इक्वल टू बारह सौ। यहाँ पर आपको y की वैल्यू मिल गई 120, ठीक है, y की वैल्यू कितनी मिल गई हमको 120। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर 3 और 120 रख लूँ और फिर 1200 आ गया। तो ये जो आंसर है वो चार एक्स प्लस कितना हो जाएगा, बारह, एक सौ बीस इंटू तीन करोगे तो 360 मिल जाएगा, और ये 360 जो है वो सामने चला जाए तो 1200 में से क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा, और x की पूरी वैल्यू एकदम परफेक्ट वे से आपके सामने आ जाएगी। मतलब देखो यहाँ पर 840 हो जाएगा, ये 4 से डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका परफेक्ट आंसर मिलेगा 210। मतलब x का आंसर 210 है और y का आंसर 120 है। अब देखो यहाँ पर पता लगा देते हैं, देखो ये x का आंसर जो होगा ना वो 210 होगा और y का आंसर 120 है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये एकदम परफेक्ट आंसर आपको देगा, मतलब कहाँ पर पॉइंट टच हो रहा है ना दोनों, वो मिल जाएगा, वो इस तरीके से मिल जाएगा। मतलब कौन से दो फॉर्मूला आपस में मतलब लड़ाई कर रहे हैं वो देख लो और फिर उनको ऐसे कर दो, और फिर ये कैलकुलेशन रफ लिख करके इसको कैंसिल ही कर देने की, ठीक है, इसको रफ लिख करके कैंसिल कर देने की, हमको उससे कोई लेना देना नहीं, ठीक है, हमने ढूंढ लिया, काम खत्म हो गया।
कंप्लीट। चलो, तो ये तो आपका हो गया काम तमाम। अब यहाँ पर आपको ए बी सी डी की वैल्यू लिख देनी, ए बी सी और डी। ओके, ए बी सी और डी। चलो, और ए की वैल्यू क्या आई थी? ए की वैल्यू क्या आई थी? ज़ीरो और दो सौ पच्चीस। बी की वैल्यू अभी अभी निकाली इतनी मेहनत करके, ठीक है। और सी की वैल्यू तो आपको ऊपर दिख जाती है, और डी की वैल्यू आपको पता है ज़ीरो ज़ीरो। हो गया परफेक्ट एकदम। देखो थोड़ा एडजस्ट करने की कोशिश करना पड़ेगा, अप डाउन होगा क्योंकि मतलब क्वेश्चन चैप्टर ही ऐसा है, और हो सके उतना देखो मैंने तो एकदम अच्छे खासे टूल्स को यूज़ करके आपको सिखा रहा हूँ, ओके, वरना ऑनलाइन में ये थोड़ा ग्राफ सिखाना मुश्किल काम है। अब देखो ये आपका ऑब्जेक्टिव फंक्शन था 500x प्लस 800y, और इसको यहाँ पर पुट करना है 500x प्लस 800y, और इसके अंदर ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन के अंदर आपको वैल्यू पुट करनी है और फिर देखना है कि किस पे प्रॉफिट ज़्यादा दिख रहा है। जैसे यहाँ पर 500, 500, 500, 500 और x की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो है, 210 है, 300 है, और यहाँ पर तो ज़ीरो है। फिर 800, 800, 800 और 800, और यहाँ पर 225 है, यहाँ पर 120 है, यहाँ पर ज़ीरो है और यहाँ पर भी ज़ीरो है, और इसको इक्वल टू कर दो। देखो क्या प्रॉफिट आ रहा है, 800 को 225 से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर 1,80,000 प्रॉफिट दिख रहा है। यहाँ पर प्रॉफिट कितना आएगा वो देखो, यहाँ पर 2,01,000 प्रॉफिट हो रहा है, और यहाँ पर 500 को 300 से मल्टीप्लाई करोगे तो 1,50,000 का प्रॉफिट हो रहा है, और यहाँ पर ज़ीरो होगा क्योंकि कुछ बना ही नहीं रहा। तो ये जो होगा वो आपका प्रॉफिट आया। अब आपको प्रॉफिट मैक्सिमाइज कहाँ पर मिल रहा है? यहाँ पर मिल रहा है, ये मैक्सिमम करके दे रहा है आपका प्रॉफिट, ये जो है वो आपको मैक्सिमम करके दे रहा है प्रॉफिट को, ठीक है। तो आपका फाइनली आंसर जो होगा वो क्या रहेगा कि ए वाला मशीन जो है वो कितना बनाओगे, मशीनरी ए है वो आप 210 बनाओगे, और जो मशीनरी बी है वो आप 120 बनाओगे और आप मैक्सिमम प्रॉफिट कितना करोगे, रुपीस दो लाख एक हज़ार। बस इससे ज़्यादा प्रॉफिट आप अर्न ही नहीं कर सकते। आप पूरे क्वेश्चन में कुछ कितने भी हाथ पैर मार लो, ठीक है, आपको कंडीशन को भी तो ध्यान में रखना है। ऐसा नहीं कि सर मैं तो बना सकता हूँ, ठीक है, मतलब आप कुछ भी और डिजिट भी लेके बना सकते हो तो बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपकी कंडीशन भी तो होनी चाहिए ना। आपके पास 900, अ, टन का आयरन है और आपके पास 60,000 आवर्स, ठीक है, तो आप बना सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन है। ये जो येलो वाला एरिया दिख रहा है ना, येलो वाला एरिया, उस येलो वाले एरिया में से कोई भी पॉइंट उठा के आप बना सकते हो अपनी मतलब मशीन को, ठीक है। और आप उस येलो वाले एरिया में जितने भी पॉइंट उठाओगे ना, आपकी ये दोनों कंडीशन है ना, ये एक नंबर वाली और दो नंबर वाली, वो दोनों कंप्लीट होगी। लेकिन हमारा जो टारगेट है ना वो मैक्सिमम प्रॉफिट का, वो शायद नहीं होगा। इसीलिए हमें क्या देखना है, येलो वाला एरिया जो है ना उसका कॉर्नर पॉइंट देखना है और कॉर्नर पॉइंट को ही चेक कर लो, क्योंकि जो भी कुछ आपको मिलने वाला है ना वो कॉर्नर पे ही मिलता है, ठीक है, जो भी मिलेगा वो कॉर्नर पे मिलेगा। तो बीच का एरिया जो है वो भी सही है। बीच का एरिया जो एरिया है ना वो क्या है कि ये दोनों कंडीशन को कंप्लीट करके देता है आपको, ठीक है, पूरा एरिया। लेकिन वो जो कॉर्नर है ना वहां पर आपका टारगेट होगा, वहां पर आपका बेस्ट ऑप्शन होगा, वो आपको देखना। कंप्लीट। तो देखो ये पूरा क्वेश्चन मैं आपको एक पेज पे दिखा देता हूँ, ये रहा, थोड़ा छोटा दिखेगा लेकिन एक बार देख लो, मेन तो आपको ग्राफ कैसे दिखता है वही मेन है, ठीक है। तो ये आपका पूरा क्वेश्चन एक साथ आ गया। इस तरीके से सॉल्यूशन करना। आठ मार्क्स का ग्राफ पूछते हैं, देखो इतना कोई हार्ड नहीं रहता है, बस थोड़ा सा लॉजिक और थोड़ा सा मतलब प्रैक्टिकल आप करते हो तो आ जाता है। ओके चलो, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट टाइम पे। ओके चलो तो गुड बाय।